आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, GSTR-9 OPTIONAL है या EXEMPT है, किन लोगों के लिए जिनकी टर्नओवर अप टू 2 करोड़ है। उसमें एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन आ रहा है। कल मैंने यूट्यूब पर एक क्वेश्चन डाला और उसमें सिर्फ 7% लोगों का जवाब सही था, 93% लोगों का जवाब गलत था। तो मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाने की सोची। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को समझिए। एक व्यक्ति है जिसकी टर्नओवर 1.5 करोड़ रुपए है, एक व्यक्ति है जिसकी एक्चुअल टर्नओवर 1.5 करोड़ है, लेकिन उसने अपनी GSTR 3B में, अपनी GSTR 1 में टर्नओवर दिखाई है सिर्फ और सिर्फ 1 करोड़ 20 लाख, मतलब कि 30 लाख की टर्नओवर उसने नहीं दिखाई। अब वो फाइनेंशियल ईयर 2021 की GSTR-9 भरना चाहता है, तो क्या वो GSTR-9 भर सकता है? मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। मेरा व्यू क्या है मैं आपको बताता हूं। यहां पर इस बात को समझना कि फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए, फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए जिसकी टर्नओवर अप टू 2 करोड़ है, क्या वो GSTR-9 EXEMPT है या OPTIONAL? सर इन दोनों में अंतर क्या होता है? दोनों तो सेम ही वर्ड है। नहीं भाई, ये दोनों सेम वर्ड नहीं है, इन दोनों के अंदर अंतर है। अगर मैं बात करता हूं EXEMPT की, तो EXEMPT का मतलब क्या है कि आपको GSTR-9 नहीं भरनी है, चाहे आपका डेटा गलत है चाहे आपका डेटा सही है। EXEMPT का मतलब है आप उसे भर नहीं सकते। सर पोर्टल तो भरने दे रहा है, अगर पोर्टल भरने भी दे रहा है तब भी आप उसे नहीं भर सकते। EXEMPT का मतलब ये होता है। और सर OPTIONAL का मतलब क्या होता है? OPTIONAL का मतलब ये है तुम्हारी इच्छा है, भरो तो ठीक, नहीं भरो तो कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर मुद्दा ये आता है कि जब फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए बात करते हैं तो हमारे पास नोटिफिकेशन नंबर 31 है, और ये कब आई थी? 30 जुलाई 2021 को। ये नोटिफिकेशन क्या कहती है कि भाई अगर कोई भी व्यक्ति जिसकी टर्नओवर अप टू 2 करोड़ है फाइनेंशियल ईयर 2021 में, उसे ये रिटर्न नहीं भरनी, उसके लिए ये EXEMPT है, EXEMPT द रजिस्टर्ड पर्सन। तो जब यहां पर इन्होंने इसे EXEMPT कर दिया तो क्या हम इसे फाइल कर सकते हैं? तो मेरा मानना है बिल्कुल नहीं कर सकते। तो सर इसका मतलब क्या होगा? अगर मेरी एक्चुअल टर्नओवर 1.5 करोड़ है और मैंने 3B और 1 में जो डेटा डाला हुआ है, वहां पर जो डेटा डाला हुआ है वो 1 करोड़ 20 लाख है, तो क्या डिपार्टमेंट मेरी सेल को 1 करोड़ 20 लाख ही मान लेगा? मेरा आंसर है नो, क्योंकि यहां पर एक डिफरेंस है। इन्होंने क्या बोला है कि भाई अगर आपकी टर्नओवर अप टू 2 करोड़ है तो आपको GSTR-9 EXEMPT है, लेकिन यहां पर इन्होंने ऐसा नहीं बोला कि अगर आपने GSTR-9 नहीं भरी ड्यू डेट तक तो हम इसी टर्नओवर को फाइनल टर्नओवर मान लेंगे। ऐसा इन्होंने इस नोटिफिकेशन में नहीं बोला। अगर आप पुरानी नोटिफिकेशंस पढ़ोगे तो पुरानी नोटिफिकेशंस में जब हम बात करते थे 17-18 की, जब हम बात करते थे 18-19 की, जब हम बात करते थे 19-20 की, तो यहाँ पर एक वर्ड लिखा हुआ था कि भाई यहाँ पर आपको GSTR-9 भरना OPTIONAL है। यहाँ पर ये वर्ड लिखा होता था कि आप GSTR-9 भरो या मत भरो कोई फर्क नहीं पड़ता, इन्होंने वर्डिंग लिखी हुई थी OPTIONAL. लेकिन यहाँ पर एक चीज और लिखी गई थी कि प्रोविजो एक ऐड किया गया था कि अगर आप GSTR-9 नहीं भरोगे ड्यू डेट तक तो हम ये मान लेंगे कि आपने अपनी रिटर्न को फाइनल कर दिया है, रिटर्न डाल दी है और वही डेटा को हम फाइनल कर लेंगे। तो यहाँ पर ये डिफरेंस है, किसमें डिफरेंस है? 17 18, 18 19, 19 20 वर्सेस 20 21। 20 21 में सिचुएशन अलग है और पहले सिचुएशन अलग थी। तो अब यहाँ पर आपको ये डिसीजन लेना है कि अगर आपने गलत कोई टर्नओवर डाल दी है तो आप अब GSTR-9 फाइल नहीं करोगे। सर अगर हमने कर दी तो क्या होगा? भाई देखो पोर्टल तो अलाउ करेगा, तो आप करना चाहो तो कर दो, मैं ये नहीं कहता। लेकिन अगर मैं नोटिफिकेशन की लैंग्वेज पर जाऊंगा, नोटिफिकेशन की लैंग्वेज क्या कहती है कि भाई ये आपके लिए EXEMPT है। जो पुराने ईयर्स थे उनके लिए लैंग्वेज क्या कहती थी, OPTIONAL थी, और वो कहते थे कि अगर आप नहीं भरोगे तो हम उस डेटा को फाइनल मान लेंगे। लेकिन फाइनेंशियल ईयर 20-21 के लिए यहाँ पर ये क्या चीज कह रहे हैं कि भाई ये आपके लिए EXEMPT है। तो अब फैसला आपको करना है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि भैया ये OPTIONAL है या EXEMPT है। देखो मैंने यहाँ पर क्वेश्चन डाला था तो सब लोगों ने बोला OPTIONAL. भाई आप 20-21 के लिए OPTIONAL नहीं कह सकते ना, अगर 20-21 के लिए भी इन्हें OPTIONAL करना ही होता तो यहाँ पर ये EXEMPT वर्ड ऐड ना करते। सेक्शन में क्लियर लिखा हुआ है, सेक्शन 44 अगर आप पढ़ते हो तो वहां पर यह बात क्लियर लिखी है कि गवर्नमेंट्स के पास राइट है कि वो चाहे तो किसी भी व्यक्ति को EXEMPT कर सकती है। यहाँ पर ये जो नया सेक्शन आया था उसमें इन्होंने क्लियर लिखा हुआ है EXEMPT कर सकती है। तो यहाँ पर EXEMPT को हम EXEMPT पढ़ेंगे, OPTIONAL नहीं पढ़ेंगे। पहले ये वर्ड OPTIONAL था। तो ये चीज क्लियर हुई आपको। तो जितने लोगों ने भी यहाँ पर गलत जवाब दिया है हमारे क्वेश्चन का, तो मैं उन्हें बता दूं OPTIONAL आंसर गलत है, मैंडेटरी आंसर गलत है, अप टू 2 करोड़ मैंडेटरी नहीं है। आंसर सही क्या है, EXEMPT आंसर बिल्कुल सही है जो 7% लोगों ने दिया है। तो अब आपको ये चीज समझनी है कि GSTR-9 के अंदर ना बहुत बारीकी वाली चीज़ है। तो इसके लिए हमने क्या करा है, यहाँ पर 9 और 9C के लिए एक संडे को हमने वेबिनार रखा है। तो अगर आपको ये वेबिनार ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हो। इसी संडे को है, 5 बजे से लेकर 8 बजे तक का ये सेशन है। तो अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप कर सकते हो। कौन सी डेट को है, 19 दिसंबर को ये सेशन है। अगर आपको रजिस्ट्रेशन लेना है तो आप इन नंबर पर बात करके इसमें रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं। और हाँ, आपको मैगजीन सॉफ्ट कॉपी तो मिल गई होगी, हार्ड कॉपी भी आज और कल में कोरियर हो जाएगी। तो अगर किसी ने अभी तक हमारी मैगजीन नहीं ली है तो वो ले लें, क्योंकि हम सारे एनालिसिस करके बताते हैं अपनी मैगजीन के अंदर कि भाई OPTIONAL और EXEMPT में क्या अंतर है। आपको समझ आ गया होगा कि फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए up to turnover rupees 2 crore GSTR-9 is exempt, not optional. आप मुझे कमेंट बॉक्स में फिर भी लिखकर बताएंगे कि आपका क्या मत है, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे कि जिससे सब लोगों को पता लग जाए कि अब हमें GSTR-3B या GSTR-1 में कोई गलती नहीं करनी है, क्योंकि अगर हमने वो गलती कर दी और हमारी टर्नओवर अप टू 2 करोड़ है तो हम उसे ठीक नहीं कर पाएंगे GSTR-9 में। हाँ, अगर आपको टैक्स पे करना है तो आप टैक्स पे कर सकते हैं, टैक्स पे करने की कोई मनाही नहीं है, वो आप DRC 03 से टैक्स पे कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं लॉ की लैंग्वेज पर जाऊं तो आप GSTR-9 फाइल नहीं कर सकते अगर आपकी टर्नओवर 2 करोड़ है, क्योंकि गवर्नमेंट ने इसे EXEMPT करा है। सर डिपार्टमेंट वाले तो गवर्नमेंट की बात मानते ही नहीं। जब भी कभी मैं डिपार्टमेंट में जाता हूं तो कई बार डिपार्टमेंट वाले ये कहते हैं कि भाई हमें लॉ नहीं पता, हम लॉ को नहीं मानते, हम तो ये चीज मानते हैं, ठीक है। और कई बार तो जब मैं उन्हें हाई कोर्ट के बारे में बोलता हूँ, जब मैं सुप्रीम कोर्ट के बारे में बोलता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में ये कहा, हाई कोर्ट ने इस केस में ये कहा, वो हमें कहते हैं कि अगर तुम्हें कोई भी चीज करनी है तो हाई कोर्ट ही चले जाओ, सुप्रीम कोर्ट ही चले जाओ। तो भैया ऐसा नहीं होता, जो लॉ में लिखा हुआ है, जो हमारी पार्लियामेंट ने लॉ दिया है, हमें वो तो मानना पड़ेगा। तो मेरी रिक्वेस्ट है ऐसे GST ऑफिसर से, बड़े-बड़े ऑफिसर से, कि जब कोई आपके पास प्रोफेशनल आता है, वो आपको लॉ के बारे में बताता है कि लॉ में ये लिखा है, हाई कोर्ट ने ये लिखा है, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है, तो उनकी बातों को सुनो, उनकी बातों को मानो। ये मत कहो कि चले जाओ हाई कोर्ट ही, चले जाओ सुप्रीम कोर्ट ही। भाई direct high court supreme court थोड़ी जा सकते हैं, हम एक प्रोसीजर से ही तो जाएंगे हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट भी। तो आपको ये बातें शोभा नहीं देती। तो जितने भी मेरे GST ऑफिसर हैं, मेरे उनसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई प्रोफेशनल लॉ के बारे में बताए तो आप भी लॉ पढ़ो, लॉ की बातों को मानो, आप हाई कोर्ट की बातों को मानो, सुप्रीम कोर्ट की बातों को मत मानो, आप उनकी तौहीन मत करो, सारी इनकी बातों को मानो, आप इनकी बातों को ना मानकर इनकी तौहीन मत करो।
आप कहते हो हाई कोर्ट जाओ, सुप्रीम कोर्ट जाओ, ये बातें आपको शोभा नहीं देती। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना और आप भी मुझे अपना एक्सपीरियंस बताना कि क्या GST ऑफिसर लॉ को मानते हैं, क्या हाई कोर्ट की बातें मानते हैं, सुप्रीम कोर्ट की बातें मानते हैं, या आपको भी यही कह देते हैं। चलिए हम इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना और अगर आपको ये वेबिनार ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि हमारे पास लिमिटेड सीट ही होती है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.